जय जिनेंद्र, नमस्कार आप सभी को। मैं Dr.Nikita बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज बात करेंगे हम आंखों के फड़कने के बारे में, क्या कारण होते हैं, कैसे इसको आप दूर कर सकते हैं। हल्की फुल्की आंखें फड़कना नॉर्मल है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा बार बार आपकी आंखें फड़क रही है उसको बिल्कुल भी हल्के में नहीं रहना चाहिए, क्योंकि गंभीर बीमारियों का संकेत हो सकती है। तो खान पान में आप क्या चेंजेस कर सकते हैं, लाइफ स्टाइल में क्या चेंजेस कर सकते हैं, और अगर आप होम्योपैथिक मेडिसिन से इसको ठीक करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, इसी के बारे में ये वीडियो है। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, पूरा देखिएगा ताकि आपको लाभ मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिल सके और चैनल का पूरा फायदा आप तक पहुंच सके। तो जो आंखों का फड़कना है वो कभी कभी पर्याप्त नींद नहीं होने की वजह से, नींद कम लेने की वजह से, या स्ट्रेस, तनाव, थकान की वजह से, बहुत ज़्यादा आई स्ट्रेनिंग यानी कि आंखों का बहुत ज़्यादा अगर आप वर्क करते हैं तो हो सकता है, मोबाइल कंप्यूटर पे आपका काफ़ी समय जाता है तो हो सकता है। इसके अलावा वेदर चेंज होता है या एलर्जी की कोई प्रॉब्लम होती है किसी पर्सन को तो उसकी वजह से भी आंखों का फड़कना हो सकता है। लेकिन इसको इग्नोर इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि क्या होता है कि कभी कभी ये जो आंखें फड़कना ही संकेत हो सकता है आंखों की दूसरी प्रॉब्लम्स के लिए, जिनको हम ब्लेफरोस्पाज्म बोल सकते हैं या फेशियल पाल्सी या फेशियल स्पाज्म बोल सकते हैं, हेमी फेशियल स्पाज्म बोल सकते हैं। तो इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, कभी कभी क्या होता है कैल्शियम और मैग्नीशियम और पोटेशियम की कमी की वजह से भी आंखों का फड़कना मिल सकता है। स्पेशली पोटेशियम और मैग्नीशियम बहुत ज़रूरी होते हैं आपकी आंखों की मांसपेशियां या शरीर की किसी भी भाग की मांसपेशियों को सुचारू रूप से वर्क करने के लिए, तो इनकी वजह से भी हो सकता है। तो क्या करना है हमें कि नींद पर्याप्त मात्रा में लेनी है। अगर आपको बहुत ज़्यादा इस तरह की प्रॉब्लम हो रही है तो नींद पूरी लेनी है। स्क्रीन टाइम जो है वो आप रिड्यूस कर सकते हैं, लॉन्ग वॉक पे जा सकते हैं, तनाव को कम करने का कोशिश कर सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं। इसके अलावा अपने खान पान में पोटेशियम और मैग्नीशियम जैसे कि केले को बढ़ा सकते हैं, केले में काफ़ी मात्रा में पोटेशियम होता है। इसके अलावा मैं आपको होम्योपैथिक बायोकेमिक साल्ट भी बताऊंगी मेडिसिन के साथ, जो आप डेली बेसिस पे ले सकते हैं, जो आपको ना केवल चिंता और तनाव से छुटकारा दिलाने में मदद करेंगे, सूजन को घटाने में मदद करेंगे, और बल्कि आपकी मैग्नीशियम और कैल्शियम पोटेशियम की जो पूर्ति है उसको भी करने में आपकी मदद करेंगे। तो इसके साथ साथ आप क्या कर सकते हैं कि अगर आंखों में बहुत ज़्यादा इस तरह की इरिटेशन हो रही है, आंखें फड़क रही है, तो आप आलू या खीरा का यूज़ कर सकते हैं, उनके स्लाइस कट करके आइस पर रख सकते हैं, गुलाब जल का छिड़काव कर सकते हैं आंखों पे, और बारी बारी से आप गर्म पानी का सेक भी आंखों पे कर सकते हैं, जिससे कि मांसपेशियां जो हैं आंखों की उनको आराम मिलेगा और जो आइस ट्विचिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, जर्किंग जो हो रही है, वो ऐंठन या और एडवांस कंडीशन में नहीं बदलेगी।
अगर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, 1 या 2 दिन होती है तो ये अपने आप ठीक हो जाती है, लेकिन इससे ज़्यादा अगर आगे जा रही है तो आपको ज़रूर ये उपाय करने चाहिए। और साथ ही होम्योपैथिक मेडिसिन भी आप ले सकते हैं, मदद आपको काफ़ी करेगी ब्लेफरोस्पाज्म या हेमीफेशियल स्पाज्म से बचाने में। तो अब बात करते हैं हम होम्योपैथिक मेडिसिन की कि आप क्या होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकते हैं। तो सबसे टॉप ग्रेड मेडिसिन जो है, जो आपको ब्लेफरोस्पाज्म में भी मदद करती है, यानी कि अगर आपकी जो आंखें हैं वो संकुचित हो रही है, सिकुड़ रही है आपकी मांसपेशी आंखों की, और बहुत ज़्यादा ट्विचिंग हो रही है, जर्किंग हो रही है, और आंखों खोलने में भी आपको थोड़ी सी दिक्कत सी महसूस हो रही है, बहुत ज़्यादा फोटोफोबिया सा महसूस हो रहा है, यानी सूरज की रोशनी से भी आपको परेशानी हो रही है, तो जो सबसे टॉप ग्रेड मेडिसिन है उस मेडिसिन का नाम है एगेरिकस 30। एगेरिकस 30 आंखों की मांसपेशियों की इस तरह की प्रॉब्लम के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। 2-2 बूंद करके दिन में 3 बार इसको लिया जा सकता है अगर बहुत ज़्यादा ट्विचिंग, जर्किंग महसूस हो रही है और आंखों खोलने में परेशानी हो रही है और ये जो समस्या है काफ़ी दिन से चल रही है, 2-3 दिन से ज़्यादा हो गए हैं, तो ये मेडिसिन जो है बहुत बेनिफिशियल रहती है। ब्लेफरोस्पाज्म में भी अच्छा काम करती है और सिंपल आंखें अगर फड़क रही है तो उसमें भी बहुत अच्छा काम करती है। दूसरी जो मेडिसिन है जिंकम मैट 30, वो भी बहुत बेनिफिशियल रहती है जब हेमीफेशियल स्पाज्म जैसे लक्षण आ रहे हैं, ट्विचिंग हो रही है, जर्किंग हो रही है और आईज की जो साइज है वो छोटी दिखाई दे रही है, इतनी ज़्यादा ट्विचिंग या जर्किंग महसूस हो रही है और आंखों का जो फड़कना है नॉर्मली क्या होता है वो खुद पर्सन को ही फील होता है, वो एकदम से इतना दिखाई नहीं देता है दूसरे पर्सन को, लेकिन दूसरा पर्सन भी अगर उसको ऑब्जर्व कर पा रहा है पूरी तरह से, तो जिंकम मैट 30 जो है बहुत ही बेनिफिशियल मेडिसिन है। हेमीफेशियल स्पाज्म की कंडीशन स्टार्ट होने लगी हो या ब्लेफरोस्पाज्म की कंडीशन स्टार्ट होने लगी हो, जिंकम मैट 30 उस कंडीशन में बहुत ही बेनिफिशियल मेडिसिन हो जाती है। 2-2 बूंद दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम करके ये मेडिसिन इस कंडीशन में ली जा सकती है। नेक्स्ट जो मेडिसिन है उसका नाम है फाइसोस्टिग्मा 30 पोटेंसी में। ये मेडिसिन कब बेनिफिशियल होती है? जब आपको आंखों की फड़कने की समस्या तो है ही, साथ ही आपको धुंधला सा दिखाई दे रहा है, यानी कि हल्का हल्का सा ब्लड विजन आपको फील हो रहा है, काफी टाइम से आपको आंखों की रोशनी में चेंजेस नजर आ रहा है कि आप पहले जैसा देख पा रहे थे वो देखने में आप वैसा आप नहीं देख पा रहे हैं। आई स्ट्रेन भी, आंखों में दर्द भी आपको अगर महसूस हो रहा है तो फाइसोस्टिग्मा 30 पोटेंसी में आप ले सकते हैं, 2-2 बूंद दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम करके, बहुत बेनिफिशियल रहेगी मेडिसिन। ये तीनों मेडिसिन तो ऐसी हैं जो आप लक्षणों के हिसाब से मेडिसिन सेलेक्ट कर सकते हैं। आगे जो मैं आपको मेडिसिन बता रही हूँ और एक आई ड्रॉप भी बता रही हूँ, ये हर पर्सन को लेनी है जिनको आंखों के फड़कने की समस्या काफ़ी समय से है या बार बार आंखों की फड़कने की समस्या से ग्रसित हो रहे हैं, तो वो जो मेडिसिन है, 2 मेडिसिन बायोकेमिक मेडिसिन, वो सभी को लेनी है और जो आई ड्रॉप है वो भी सभी पर्सन यूज कर सकते हैं। तो जो आई ड्रॉप है वो है Euphrasia eye drop. Euphrasia eye drop तब बहुत बेनिफिशियल रहती है जब आपको आंखों के फड़कने की समस्या है, धुंधला सा महसूस होता है, कभी कभी विजन ब्लर हो जाता है या फिर फोटोफोबिया बहुत ज़्यादा हो रहा है, यानी कि अगर आप धूप की रोशनी में जा रहे हैं, धूप में जा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा चकाचौंध की वजह से आपकी आंखें चुंधिया जा रही है और आपको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है उस कंडीशन में। ड्राइनेस की भी अगर समस्या है, बहुत ज़्यादा सन सनलाइट नहीं सॉरी मोबाइल और लैपटॉप पे अगर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हो, ड्राइनेस की समस्या के साथ साथ आपको आंखों के फड़कने की समस्या हो रही है, तो भी आई ड्रॉप जो है बहुत ही बेनिफिशियल है। इसको दिन में समस्या के अकॉर्डिंग आप 2 से 3 बार और 4 बार भी रिपीट कर सकते हैं। अगर हल्की फुल्की समस्या है तो दिन में कम से कम आप इसको 2 बार डालिए, सुबह शाम करके। आपकी जो ड्राइनेस की प्रॉब्लम है, आंखों की ड्राई आइज की भी अगर प्रॉब्लम है तो वो भी ठीक होगी, और साथ ही जो ट्विचिंग ऑफ आई लिड्स आपको लग रही है, जो आपकी आंखों के फड़कने की समस्या है, वो भी इस आई ड्रॉप से ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट जो दोनों मेडिसिन है, पहली जो मेडिसिन है उसका नाम है मैकफॉस 6X है। ये जो मेडिसिन है, अगर आपको आइस में दर्द भी हल्का फुल्का बना है, भारीपन सा महसूस हो रहा है और आपके हल्की सूजन सी महसूस हो रही है, तो मेडिसिन जो है बहुत बेनिफिशियल रहती है। ये आपके जो सप्लीमेंट्स है उसको कंप्लीट करने का काम करती है, क्योंकि मैग्नीशियम और पोटेशियम की कमी की वजह से ही आंखों की जो मांसपेशियां हैं उनके सिकुड़न, ट्विचिंग और इस तरह की समस्या होती है। तो ये एक आप सप्लीमेंट के तौर पर मेडिसिन ले सकते हैं। मैकफॉस 6X जो है इसको आपको सुबह 4 टैबलेट लेनी है। और जो दूसरी मेडिसिन है वो कालीफॉस 6X, ये जो मेडिसिन है ये पोटेशियम की कमी को पूरी करेगी और साथ ही चिंता, तनाव और अगर नींद की कमी की वजह से अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो ये कालीफॉस 6X medicine जो है बहुत ही बेनिफिशियल रहती है। तो इस मेडिसिन को आपको कैसे लेना है, आपको सिर्फ 4 टैबलेट लेनी है और वो 4 टैबलेट आपको नाइट में लेनी है, क्योंकि इससे क्या होगा, आपकी नींद जो है अगर प्रॉपर नहीं है या आपने नींद अच्छे से नहीं ले पाते हैं आप, तो वो नींद भी पूरी करेगी नाइट में लेने से, स्ट्रेस तनाव जो होगा वो भी कम रहेगा। तो इसको आप जरूर नाइट में लीजिएगा, मैकफॉस 6X morning में और कालीफॉस 6X जो है वो नाइट में। साथ में यूफ्रेशिया जो आई ड्रॉप है वो सुबह शाम आपको डालनी ही है। और जो ऊपर मैंने 3 मेडिसिन बताई हैं, ये टॉप मेडिसिन हैं आंखों के फड़कने की, ब्लेफरोस्पाज्म की और हेमीफेशियल स्पाज्म की। तो उसमें से जो इनके लक्षण आपको महसूस होते हैं वो मेडिसिन आप सिलेक्ट कर लीजिए और इन मेडिसिन के साथ ले लीजिए। आंखों के फड़कने की इस तरह की प्रॉब्लम, ट्विचिंग, जर्किंग की जो प्रॉब्लम है, इन मेडिसिन से पूरी तरह से ठीक की जा सकती है। और भी काफ़ी सारी मेडिसिन है जो कंडीशन के अकॉर्डिंग वेरी करती है, किस मेडिसिन को किस कंडीशन में देनी चाहिए, लेकिन ये टॉप मेडिसिन है और अधिकतर कंडीशंस में ये मेडिसिन जो है फ़ायदा पहुंचाती। तो आप जरूर ट्राई कीजिएगा, समझिएगा इनके लक्षण और उस हिसाब से अपने लक्षण के हिसाब से मेडिसिन लीजिएगा। तो यही था वीडियो आंखों के फड़कने के बारे में, क्योंकि शुभ अशुभ जुड़ा हुआ है इस सिम्टम्स के साथ। बहुत जने इसको सोचते हैं कि शुभ होती है अशुभ होती है, लेकिन यहाँ पे मैंने साइंटिफिक तरीके से इसके बारे में बातचीत करने की कोशिश की है। तो कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा, लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। किसी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए आप शेयर कर सकते हैं, कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।